गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं संदीप शर्मा अपने YouTube channel Vijay Lakshmi academy में आपका स्वागत करता हूं, जिसका प्राइम फोकस है pure teaching nothing else. Students, जैसा कि अभी रिसेंटली कोरोना का एक तरह से महामारी जो फैली हुई है जिस तरह, उस तरह नित नए अखबारों में नया नया देता रहता है कि फिच ने मूडीज हो गई, स्टैंडर्ड एंड पुअर्स हो गई, ये भारत की और भी दुनिया की कई कंपनीज को रेट करती हैं कि उनकी नेगेटिव, उनकी जो रेटिंग है वो नेगेटिव जा रही है, कभी पॉजिटिव बताते हैं। तो मन में कभी-कभी ख्याल आता है कि भाई ये रेटिंग एजेंसीज होती क्या हैं। तो स्पेशली आज जो स्पेशल ये वीडियो मैं बना रहा हूँ स्टूडेंट्स, ये आपके मन की जो भ्रांतियां हैं, जो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है कि रेटिंग एजेंसीज होती क्या है, उसको हम समझाने की कोशिश इस वीडियो के माध्यम से कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले जैसा कि Vijay Lakshmi academy YouTube channel आपसे क्या अपील कर रहा है, सबसे पहले लॉकडाउन में आप अपने घर से बाहर ना निकलें, सरकार के सभी दिशा निर्देशों का पालन करें, किसी तरह की लापरवाही ना बरतें। लॉकडाउन ही कोरोना संक्रमण से बचने का एकमात्र विकल्प है। अफवाहों से बचें और दूसरों को भी बचाएं। आप एक जिम्मेदार नागरिक होने का फर्ज निभाएं। यही राष्ट्र धर्म, राष्ट्र सेवा और राष्ट्रीय कर्तव्य है। चलिए अब शुरू करते हैं हम। सबसे पहले स्टूडेंट्स, अगर हम क्रेडिट रेटिंग की बात करें तो क्रेडिट रेटिंग होती क्या है, तो पहले सबसे पहले हम पहले एक जल्दी से इसको पढ़ के आपको बताते हैं। Credit rating is an assessment of the borrower, he is an individual, group or company that determine, determines whether the borrower will be able to pay the loans back on time as per the loan agreement. सीधा कहने का ये मतलब है कि क्रेडिट रेटिंग का तात्पर्य सीधा ये है कि अगर कोई बंदा हमसे एक तरह से लोन लेता है तो वो कितने समय में लोन बैक कर पाएगा, वो एक तरह का एग्रीमेंट होता है। जैसे कि मैंने किसी व्यक्ति को लोन दिया, अब वो उसकी जो क्रेडिट रेटिंग होगी मैं उस हिसाब से करूंगा कि वो कितने समय, जितना उसने एग्रीमेंट या लिखित जो चीज मुझे दी है कागज में कि भैया मैं एक साल में आपको लौटा दूंगा, अगर वो एक साल के अंदर वो पैसा लौटा देता है तो हम उसकी जो रेटिंग करेंगे कि भैया हाँ ये क्रेडिट वर्दी आदमी है, इसकी क्रेडिट रेटिंग बहुत अच्छी है कि ये समय पे जो बोला वो पैसा इसने क्या किया, लौटाया। हम उसको एक अच्छा, एक अच्छा ग्राहक के रूप में समझेंगे। इससे होगा क्या कि भविष्य में ये हमसे अगर ये व्यक्ति फिर से लोन लेने आता है तो उसकी क्रेडिट रेटिंग हाई रहेगी, जिससे हम फिर से उसको लोन देने में सक्षम होंगे कि अगर इस व्यक्ति को अगर हम लोन देंगे तो लोन मेरा फंसेगा नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Needless to say, a good credit rating despite a good history of paying loans on time in the past. This credit rating influenced the bank's decision of approving your loan application at a considerate rate of interest. कहने का तात्पर्य स्टूडेंट सीधा ये है कि अगर आप समय पे पैसे दे रहे हैं तो बैंक भी आपको फर्दर, अगर आपकी हिस्ट्री बहुत अच्छी रहेगी लोन चुकाने की, तो आपको क्या करेगा, आपके डिसीजन से आपको फर्दर अगर आपका जो लोन रे, जिस रेट पे वो चार्ज कर रहा है लोन का इंटरेस्ट, उस पे भी वो समझौता करेगा, वो आपको कम में भी लोन दे सकता है। चलिए अब ये कैसे होता है, इट, uh, क्रेडिट रेटिंग होती कैसे है? It is usually expressed in alphabetically symbol, although it is a new concept in Indian financial market, but slowly it is popularly has increased. It helps investor to recognize the risk involved the leading the company in the money and gives a fair assessment of borrowers credibility. कहने का सीधा तात्पर्य यह है कि इसमें सिंबॉलिकली जैसे A B C D, A plus, A double plus, A triple plus ऐसी रेटिंग्स दी जाती हैं, जिससे ये पता होता है कि ये, ये जिस व्यक्ति को या जिस कंपनी को हम लोन दे रहे हैं, अगर उसकी कंपनी की जैसे A plus, A plus plus, A plus plus, rating है तो इसको अगर हम लोन देंगे तो हमारा लोन फंसेगा नहीं। या अगर जैसे ए माइनस हुआ तो ए माइनस का मतलब होगा कि थोड़ी सी ये कंपनी क्या है, रिस्की है, हम इसको लोन देने में थोड़ी सी सावधानी बरतेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर इंपॉर्टेंस ऑफ क्रेडिट रेटिंग क्या होता है, इंपॉर्टेंस ऑफ क्रेडिट रेटिंग क्या होता है फॉर द मनी लेंडर्स। अब इंपॉर्टेंस इसकी क्या क्या है क्रेडिट रेटिंग की, तो सबसे पहले जो मनी लेंडर्स है, जो पैसे देते हैं, उनके लिए क्या रहता है, बेटर इन्वेस्टमेंट डिसीजन। कहने का मतलब है अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजन उनके बहुत अच्छे, अ, हो सकते हैं। नो बैंक्स और money lender companies would like to give money to a risky customer. With, uh, credit rating they get an idea about the credit worthiness of an individual or company who is borrowing the money and the risk factor attached with them. By evaluating this, they can make a better investment decision. कहने का मतलब ये है कि कोई भी बैंक या कोई भी जो संस्था होती है वो अपने कस्टमर को, ऐसे कस्टमर को कभी लोन देना नहीं चाहती है जो एक तरीके से उनके लोन को फंसा दे या नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कर दे। तो इसके लिए क्रेडिट रेटिंग बहुत अच्छा आइडिया है। क्रेडिट रेटिंग करने से ये पता चल जाता है बैंकों को कि भैया इस व्यक्ति को अगर लोन देंगे तो हमारा लोन फंसेगा नहीं, हमको मिल जाएगा वापस। सेफ्टी एश्योर्ड, सेफ्टी एश्योर्ड रहती है। अ, कैसे एश्योर्ड रहती है? High credit rating means an assurance about the safety of the money and it will be paid back with interest on time. Surety रहती है कि भैया हमने इस, इस कंपनी या इस, अ, इंडिविजुअल को अगर लोन दिया हुआ तो वो समय पे हमें क्या करेगा, पैसा वापस कर देगा, जिससे हमारे पास भी एश्योरेंस रहता है। रेटिंग एजेंसीज या क्या करती हैं, वो रेटिंग करती हैं और वो तमगा उनको देती हैं कि भैया अगर इस व्यक्ति, इस संस्था पे अगर हम पैसे आप लगाएँगे तो आपका पैसा फंसेगा नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। फॉर बोरोवर्स, बोरोवर्स के लिए भी देखिए वाइसी वर्सा दोनों के लिए प्रॉफिटेबल चीज है रेटिंग, क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज। देखिए क्या है credit rating for borrowers, borrowers के लिए कैसे रहता है, इजी लोन अप्रूवल, आपका लोन आसानी से क्या होगा, अप्रूवल हो जाएगा। With high credit rating you can be seen as low no risk customer, therefore banks will approve your loan application easily. आपकी जो क्रेडिट रेटिंग है अगर आप आपकी अच्छी है तो आप कभी भी लोन लेने जाएँगे तो आपकी, आपको लोन तुरंत तुरंत बैंक क्या करेगा, हाथों हाथ आपका अप्रूवल कर देगा।
कंसिडरेड रेट ऑफ इंटरेस्ट कहने का मतलब है अगर आपकी रेटिंग अच्छी है तो आपको रीजनेबल रेट पे बैंक क्या करेगा, इंटरेस्ट पे लोन दे देगा। You must be aware of the fact that every bank offers a loan at a particular range of interest rates. One of the major factor that determines the rate of interest on the loan you, you take is your credit history. Higher the credit rating, lower will be the rate of interest. कहने का मतलब है कि अगर आप लोन लेते हैं, अगर आपकी क्रेडिट हिस्ट्री बहुत अच्छी है तो आप ये मान के चलिए कि आपका लोन ऑफ इंटरेस्ट जो आप देने जा रहे हैं लोन की अमाउंट वो बहुत क्या रहेगी, कम रहेगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स इंडिया में जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं, यानी ये काम रेटिंग एजेंसीज करती हैं इंडिया के अंदर कि वो क्या करती हैं, कंपनीज को रेट करती हैं जो ये लोन लेने वाली हैं, और इससे हमें भी फायदा होता है एज एन इन्वेस्टर। हम ये देख के एक तरह से भविष्य में किस कंपनी को में पैसा लगाएँ जिससे हमारा पैसा डूबे ना, क्योंकि कंपनीज को पैसे की ज़रूरत होती है, वो कैपिटल मार्केट में आके लोन लेती हैं, चाहे चाहे डेप्ट सिक्योरिटी चाहे इक्विटी सिक्योरिटी से। तो होता ये है स्टूडेंट्स की वो चीज़ें, बट ऑब्वियस है कि हमें पहले से हमारे माइंड में है कि भैया रिलायंस हो गई, टाटा हो गई या कोई भी कंपनी हो गई, तो अगर हम उसमें पैसा लगाते हैं तो अगर रेटिंग उसकी अच्छी है तो हमें वो पैसे आ, आसानी से क्या होंगे, रिटर्न होंगे। तो आप देखिए इंडिया में ये कौन-कौन सी मुख्य कंपनियां काम करती हैं और उनके बारे में आप हम आपको बताते हैं। तो सबसे पहली कंपनी है क्रेडिट रेटिंग इन इंडिया में क्रिसिल। क्रिसिल का फुल फॉर्म है credit rating information service of India limited. इसका एस्टैब्लिशमेंट 1987 में हुआ, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। यह आठ तरह से रेटिंग्स करती है, A, triple A, double A, A. इसका मतलब है good rating, good credit rating, triple B, double B, average credit rating, B C D low credit rating. यानी कि अपने इन्वेस्टर्स की ये क्या करती है, रेटिंग करती है कि भैया अगर ए ट्रिपल ए मिला है, डबल ए या ए मिला है तो इस कंपनी में अगर हम पैसा लगाते हैं, अगर हम एज अ लोन देते हैं इस कंपनी को तो हमारा पैसा जल्दी से रिटर्न हो जाएगा। इसको C R I S I L CRISIL कहते हैं। चलिए ये भारत की है। फिर उसके बाद कहें credit rating agency in India में फिर I C R A. I C R A का फुल फॉर्म है investment information and credit rating agency of India. ये कब बनी? ये उन्नीस सौ इक्यानवे में बनी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। ये भी सिंबॉलिकली क्या करती है, आ, क्या करती है, रेटिंग करती है। लेकिन एक चीज बता दें स्टूडेंट्स, हर क्रेडिट रेटिंग एजेंसी का सिंबॉलिकली रिप्रेजेंटेशन अलग-अलग होता है। जो चीज अगर आपको अभी मैंने बताया क्रिसिल यूज कर रही है, वो आइक्रा यूज नहीं कर रही होगी, कुछ अपना दूसरा मेथड यूज कर रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद है CARE, C A R E. CARE का फुल फॉर्म है credit analysis and research limited. इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। फाउंड कब हुई है? 1993 में। ये क्या करती है? Bank loan, corporate governance, recovery, financial sector को आगे को भी क्या करती है, ये रेट करती है। फिर इसके बाद है Onica, O N I C R A, Onica, Onida individual credit rating agency. कब एस्टैब्लिशमेंट हुई? 1993 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? गुड़गांव, हरियाणा में है। चलिए आगे, ये क्या करती है? ये इंडिविजुअल के हिसाब को भी रेट करती है, स्मॉल और मीडियम बिजनेसमैन और कॉर्पोरेट्स को भी क्या करती है ये, ये क्या करती है, लोन एक, एक तरह से रेटिंग देती है।
फिर इसके बाद S M E R A full form है, इसका है small and medium enterprise rating agency of India. ये कब फाउंड हुई? 2005। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। ये क्या करती है? ये एमएसएमई यानी माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम जो एंटरप्राइज है इंडिया में, उनको ये क्या करती है? रेट करती है और ये बैंक से क्या दिलाती है, जिससे आपको आसानी आसानी से उचित दर पे लोन मिल सकता है। यानी अगर आपसे कभी पूछा जाता है कि स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज को इंडिया में कौन रेट करता है, तो उसको रेट करता है rating agency S M E R A, SMERA. चलिए आगे बढ़ते हैं। Credit rating agency in India में फिर है Brickworth rating India private limited. ये कब एस्टैब्लिशमेंट हुई? 2008। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बैंगलोर में है। और ये स्मॉल और लार्ज और मीडियम जो कंपनीज हैं उनको क्या करती है? रेट करती है। फिर उसके बाद है India rating and research, India ratings and research है, ये कब बनी? 16 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। ये भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया, फाइनेंशियल एंड लीजिंग कंपनीज हो गई, म्यूचुअल फंड हो गए, अर्बन लोकल बॉडीज हो गई, इन सबको फाइनेंशियल जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको क्या करती है? रेट करती है कि भैया अगर ये कोई फाइनेंशियल सेक्टर में ये चीज़ निकल के आई है, हम इसको ये रेटिंग दे रहे हैं, ये अब, अब आपके ऊपर है भाई कि आप, आपको अगर हमने ये रेटिंग दी है तो आप इस पे लगाते हैं, अगर पैसा ए दी है तो आपका पैसा फंसेगा नहीं। फिर इसके बाद एक क्वेश्चन बहुत दिमाग में उठता है स्टूडेंट्स की, जो इंडिया के अंदर अभी जितनी भी हमने आपको ऊपर अभी बॉडी बताई है उसको रेगुलेट कौन करता है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। तो इंडिया में याद रखिएगा जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज को रेगुलेट करने वाली बॉडी है वो है SEBI, securities and exchange board of India, क्योंकि ये बहुत जरूरी है इन पे नियंत्रण रखना, नहीं तो ये गलत रेटिंग भी कर सकती हैं। तो इसलिए फेक रेटिंग्स ना हो, लोग इनके मकड़जाल में ना फंसे, अच्छे से रेटिंग हो, इसलिए किसको, आ, किसका अथॉरिटी रेगुलेट कराने के लिए बनाई गई इंडिया में? SEBI, securities and exchange board of India. ये फॉर्म्ड कब हुई है? 12 अप्रैल 1988 को, लेकिन ये 30 जनवरी 1992 को स्टैट्यूटरी स्टेटस पाया है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। लेकिन स्टूडेंट्स एक चीज याद रखिएगा, इंडिया में नहीं, जो क्रेडिट रेटिंग की जो शुरुआत हुई है वर्ल्ड वाइड वो हमारे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से हुई है। अब हम वर्ल्ड की आपको क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के बारे में बताते हैं। जो mother of credit rating agency है वर्ल्ड की, उसका नाम है Standard and Poor's. Standard and Poor's ये कब बनी है? 1860 में बनी है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू यॉर्क सिटी अमेरिका में है। इसको बर्थ भी कहा जाता है, जननी कहा जाता है पूरे रेटिंग एजेंसीज की इन द वर्ल्ड. ये कब बनी है? ये 1860 में बनी है। चलिए, ये ग्लोबली स्टॉक बॉन्ड्स और कमोडिटीज को क्या करती है? रेट करती है। फिर इसके बाद मूडीज इन्वेस्टर सर्विसेज, ये कब बनी? 1909 में बनी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ये भी न्यूयॉर्क है, यूनाइटेड स्टेट में इसका हेडक्वार्टर है। ये 1909 में बनी। Moody's investor service provide international financial, जो भी एक तरह से इंटरनेशनल फाइनेंस में जो भी शेयर डिबेंचर बॉन्ड्स होते हैं उनकी कंपनीज की ये क्या करती है? रेट करती है। उसके बाद है फिच रेटिंग एजेंसीज, इन, इसका फाउंडेड कब हुआ? 1914 में हुआ। हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क सिटी, न्यूयॉर्क में है। और इसका, इसको कब फाउंड किया था? इसको जॉन फिच ने 24 दिसंबर 1914 में न्यूयॉर्क सिटी में सबसे पहले इसको फाउंड किया था। तो स्टूडेंट्स, देखा आपने कि जो रेटिंग एजेंसीज हैं वो एक तरीके से किसी भी देश की आर्थिक प्रगति में, इकोनॉमिकल एक तरह से जो रेवोल्यूशन है उसमें बहुत ज़्यादा एक तरह से अपना योगदान करती हैं, और इसलिए जो रेटिंग अच्छी होती है उस कंपनी पे अगर हम पैसा लगाते हैं तो हमें अच्छे रिटर्न मिलते हैं। तो आशा है ये स्पेशल जो आपको मैंने वीडियो बनाया है ये पसंद आया होगा। प्लीज़ अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और शेयर करिए। फिर एक नए वीडियो के साथ हम आपके साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए take care of yourself.